हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम कोऑर्डिनेशन Compounds के nomenclature की बात करेंगे। मीन्स जो कोऑर्डिनेशन Compounds हैं उनका नामकरण किस प्रकार से किया जाता है, उन रूल्स की आज अपन स्टडी करेंगे। इनमें सबसे पहले हम मोनोसेंट्रल कॉम्प्लेक्स Compounds की स्टडी के nomenclature की स्टडी करेंगे। मोनोसेंट्रल का मतलब है वे कोऑर्डिनेशन Compounds जिनमें एक सेंट्रल मेटल एटम या आयन होता है, वो कहलाते हैं मोनोसेंट्रल कॉम्प्लेक्सेस। अब मोनोसेंट्रल कॉम्प्लेक्सेस के नामकरण में कौन-कौन से रूल आते हैं उनको हम एक एक करके स्टडी करते हैं। नंबर वन है order of positive and negative part, means धनात्मक और ऋणात्मक भाग का क्रम। तो जो पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट हैं यदि किसी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में, तो वो पार्ट जैसे कॉमन सॉल्ट होता है उसी ऑर्डर में उनका नामकरण किया जाता है। कॉमन सॉल्ट जैसे NaCl, तो हम जानते हैं कि NaCl के नामकरण में हम पहले Na means positive part का नाम करेंगे, उसके बाद में क्लोराइड का नामकरण करेंगे। तो अपन बोलते हैं Na को, NaCl को सोडियम क्लोराइड। ठीक उसी प्रकार से यदि किसी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पार्ट हैं तो पहले हम पॉजिटिव पार्ट का नामकरण करेंगे और उसके बाद में हम नेगेटिव पार्ट का नामकरण करेंगे। ठीक है, अब इसको समझने के लिए यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। ये कोबाल्ट का अमोनिया से <coughs> का कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। इसमें हमें पता लग, दिख रहा है कि जो कोबाल्ट या कहा जाए कि जो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी है उसका आ, वो पॉजिटिव है, जबकि क्लोराइड है मीन्स जो काउंटर आयन है वो नेगेटिव है। और अभी हमने बात की कि पहले हम पॉजिटिव पार्ट का नाम लिखेंगे, उसके बाद में नेगेटिव पार्ट का नाम लिखेंगे और इन दोनों पोर्शन के बीच में स्पेस रखा जाता है। ठीक है, कुछ वेकेंट स्पेस छोड़ा जाता है। तो यहाँ पे इस कंपाउंड का नाम होगा हेक्सा एमीन कोबाल्ट थर्ड, फिर अपन स्पेस छोड़ेंगे और बाद में लिखेंगे नेगेटिव पार्ट मीन्स क्लोराइड। ठीक है, तो इस नाम से साफ दिख रहा है कि पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट के बीच में कुछ वेकेंट स्पेस छोड़ा गया है और पहले हमने पॉजिटिव पार्ट का नाम लिखा है और उसके बाद में नेगेटिव पार्ट का नाम लिखा है। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि जो order of ligands and metal atoms means ligand और धातु परमाणु आयन का क्या क्रम है, मतलब वो किस क्रम में रखे जाएँगे। तो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में हम जानते हैं कि धातु एटम या आयन होता है और उसके साथ में लिगेंड होते हैं, तो उनका ऑर्डर क्या होता है। तो इसमें सबसे पहले लिगेंड्स का नाम लिखा जाता है और लिगेंड्स के नाम के बाद में सेंट्रल मेटल एटम या आयन का नाम लिखते हैं। ठीक है, हमेशा कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में पहले लिगेंड्स का नाम लिखा जाएगा और अंत में सेंट्रल मेटल एटम का नाम लिखा जाएगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल में हम देखें तो आयरन जो है वो सेंट्रल मेटल एटम है, जबकि वाटर के मॉलिक्यूल्स है वो लिगेंड का काम कर रहे हैं। तो पहले हम नाम किसका लिखेंगे? लिगेंड का। और कितने हैं ये? छः हैं, इसलिए hexa aqua iron second ion, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पहले लिगेंड का नाम लिखा है, फिर सेंट्रल मेटल एटम का नाम लिखा है। इसी प्रकार से आ, नाम लिखा जाता है कोऑर्डिनेशन Compounds का। नंबर थर्ड की बात करें रूल की, तो ऑर्डर ऑफ लिगेंड्स में मतलब लिगेंड्स का क्या क्रम होगा। अब मैं एक बार वापस रिवाइज करवा देती हूँ कि किसी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पार्ट है, तो पहले हम पॉजिटिव का लिखेंगे, फिर कुछ स्पेस छोड़ेंगे और नेगेटिव पार्ट लिखेंगे। अब कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में हम जानते हैं कि लिगेंड और मेटल दोनों प्रेजेंट होते हैं, तो इनके नामकरण में पहले लिगेंड का नाम लिखा जाए, लिगेंड्स का नाम लिखा जाएगा, उसके बाद में मेटल एटम का नाम लिखा जाएगा। अब जो लिगेंड्स हैं उनका नामकरण का क्या क्रम है, तो ligands are named in alphabetical order, means जो लिगेंड्स हैं वो अल्फाबेटिकली ऑर्डर के क्रम में रखे जाते हैं, ठीक है। मतलब अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में हम लिगेंड्स को लिखते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल देखें तो ये कोबाल्ट का एक कॉम्प्लेक्स है जिसमें कॉम्प्लेक्स आयन है जिसमें क्लोराइड और अमोनिया दो टाइप के लिगेंड्स प्रेजेंट हैं। लेकिन हम जानते हैं कि क्लोराइड का नाम सी से स्टार्ट होती है, होता है, जबकि अमोनिया का ए से, इसलिए अल्फाबेटिकली ऑर्डर में देखा जाए तो ए पहले आता है सी के, तो इसका नाम क्या होगा, टेट्रा एमीन, क्योंकि चार अमोनिया के लिगेंड हैं, तो टेट्रा एमीन डाइक्लोरो, क्योंकि क्लोरीन कितनी है दो, तो डाइक्लोरो कोबाल्ट थर्ड आयन। सभी को क्लियर समझ में आ गया होगा। आगे यहाँ पर केवल आपको इस अल्फाबेटिकली ऑर्डर को ही ध्यान देना है, आगे हम धीरे धीरे रूल जैसे जैसे पढ़ते जाएँगे वैसे वैसे आपको पूरा नाम समझ में आता जाएगा। यहाँ तक हम समझ चुके हैं कि पहले हमें हाँ, पॉजिटिव पार्ट रखना है, फिर नेगेटिव का नाम लिखना है पहले, और कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में पहले लिगेंड्स का नाम लिखा जाता है, फिर मेटल का नाम लिखा जाता है, और लिगेंड्स में अल्फाबेटिकली ऑर्डर के थ्रू उनका नाम लिखते हैं। तो ये यहाँ पे हमें पूरी बात क्लियर हो रही है। अब बात करते हैं नंबर फोर की, rule number four, suffix of ligands. Ligands के लिगेंड्स के लिए क्या प्रत्यय आ, काम में, प्रत्यय या अनुलग्न काम में लिए जाते हैं, उनकी अपन बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या है कि यदि कोई नेगेटिव लिगेंड है तो नेगेटिव लिगेंड के लिए हम ओ सफिक्स, ओ अनुलग्न को काम में लेते हैं। मीन्स जो नेगेटिव लिगेंड्स होंगे उनमें हम लास्ट में ओ लगा देंगे, ठीक है। इस प्रकार से नेगेटिव लिगेंड्स का नाम लिखा जाता है। अब यदि किसी नेगेटिव लिगेंड के अंदर में आइड आ रहा है तो हम आई ई को हटा देंगे और इसकी जगह ओ लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? आइडो। इसी तरीके से आइट आ रहा है तो हम ई हटा देंगे और ओ लगा देंगे तो बन जाएगा आइटो। इसी प्रकार से ए टी ई में से ई हटाकर ओ लगा देंगे तो बन जाएगा A T O, एटो। क्लियर? मीन्स हमें ई को ओ से रिप्लेस करना होता है जनरली जो नेगेटिव लिगेंड्स हैं उनके नामकरण के दौरान। अब अपन इसके, इसको एग्जाम्पल से समझेंगे कि किस प्रकार से हम हाँ इसको इनका नामकरण करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला है हाइड्राइड एच माइनस, जिसका फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? एच माइनस हाइड्राइड। तो इसको ओ लगाएँगे तो क्या बन जाएगा? हाइड्राइडो। सेकंड है फ्लोराइड, ओ से फ्लोराइडो। क्लोराइड होता है सी एल माइनस, तो ओ लगाते क्या बन जाएगा? क्लोराइडो। ब्रोमाइड बी आर माइनस, इसका फॉर्मूला है तो क्या बन जाएगा? ब्रोमाइडो। इसी तरीके से आयोडाइड से क्या बन जाएगा? आयोडाइडो। इन जो हेलोजन्स हैं, मतलब जो हेलोजन्स के नेगेटिव आयंस हैं, मीन्स हेलाइड्स हैं, उनको हम फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आइडो भी कहते हैं, ठीक है बच्चों। इसी तरीके से क्लोरेट, क्लोरेट का फॉर्मूला होता है C L O three minus. Chlorate में भी हम ओ लगाएँगे तो क्या बन जाएगा? क्लोरेटो। पर क्लोरेट का फॉर्मूला होता है C L O four minus, और पर क्लोरेट में ओ लगाएँगे तो क्या बन जाएगा? पर क्लोरेटो। आ रहा है ना समझ में? और इसी तरीके से हाइपर ऑक्साइड, हाइपर ऑक्साइड को हम सुपर ऑक्साइड भी बोलते हैं और उसका फॉर्मूला होता है ओ टू माइनस। ये क्या बन जाएगा? हाइपर ऑक्सो या सुपर ऑक्सो। मीन जब इसका लिगेंड बनेगा सुपर ऑक्साइड का तो हम नाम लिखेंगे इसका हाइपर ऑक्सो या सुपर ऑक्सो। इसी तरीके से परऑक्साइड, परऑक्साइड का फॉर्मूला होता है ओ टू माइनस टू, इसे हम लिखते हैं परोक्सो। ऑक्साइड, ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है ओ माइनस टू, इसे लिखते हैं ऑक्सो। सल्फाइड, सल्फाइड का फॉर्मूला होता है एस माइनस टू, इसे हम लिखते हैं सल्फाइडो। हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है ओ एच माइनस, इसे हम लिखते हैं हाइड्रोक्सो। इनको बच्चों आपको याद भी करना है, लर्न भी करना है, है ना, आपको कि किसको कैसे लिखा जाता है। इसको एक दो बार आप रीडिंग लगाएँगे then आपको इनके नाम याद होने स्टार्ट हो जाएँगे और आपको याद भी करने हैं, ठीक है। इसी तरीके से ऑक्सलेट, ऑक्सलेट का फॉर्मूला होता है C two O four minus two. Oxalic acid जो होता है उसके दोनों हाइड्रोजन को हटाएँगे तो हमें ऑक्सलेट ऋणायन लिगेंड प्राप्त होगा और इसको बोला जाता है ऑक्सलेटो। मरकेप्टाइट का फॉर्मूला होता है एस एच माइनस, इसे बन, इसे बोलते हैं मरकेप्टो, ठीक है। इसी तरीके से एसीटेट, एसिटिक एसिड का एच हटाकर हमें मिलता है एसीटेट और उसको ओ लगाएँगे तो एसीटेटो। इसी तरह से तरीके से ग्लाइसिनेट ग्लाइसिनेट ग्लाइसिन जो अमाइनो एसिड है उससे हमें मिलता है ग्लाइसिनेट। जब उसका कार्बोक्सिलिक पार्ट का एच हटा दिया जाता है then. तो इसका फॉर्मूला होता है N H two C H two C O O minus और इसका नाम होता है ग्लाइसिनेटो। इसी तरीके से sulphite S O three minus two, इसका क्या होगा? सल्फाइटो। हाइड्रोजन सल्फाइट या बायोसल सॉरी बाइसल्फाइट, इसका फॉर्मूला होता है H S O three minus और इसे बोला जाता है हाइड्रोजन सल्फाइटो। थायोसल्फेट का फॉर्मूला है S two O three minus two और इसका फॉर्मूला होता है थायोसल्फेटो। इसी तरीके से sulphate S O four minus two, sulphate जो है उसका formula S O four minus two और उसका नाम क्या होगा? सल्फेटो। नाइट्राइट नाइट्राइड सॉरी नाइट्राइड का फॉर्मूला होता है एन माइनस थ्री और इसका नाम होता है नाइट्राइडो। इसी तरीके से साइनाइड सी एन माइनस, नाम क्या है? साइनाइडो या साइनो भी बोलते हैं इसको, ठीक है। इसी तरीके से cyanate N C O minus, cyanate को साइनेटो बोला जाता है। थायोसाइनेट एन सी एस माइनस, इसे बोलते हैं थायोसाइनेटो, ठीक है। सभी के जितने ये अपन बात कर रहे हैं कि नेगेटिव लिगेंड्स को, नेगेटिव लिगेंड्स में हमने साफ दिख रहा है कि इन सभी में क्या है, इनमें सभी में हमने ओ लगाया है नाम के लास्ट में, ये आपको हमेशा याद रखना है। इसी तरीके से amide N H N H two minus तो क्या बनेगा? एमाइडो। इसी तरीके से imide N H minus two तो इसका बन जाएगा imido. Phosphate P O four minus three तो बनेगा phosphato. Nitrite N O two minus nitrito. Nitrate N O three minus क्या बनेगा? Nitrato. Carbonate C O three minus two तो क्या बनेगा? कार्बोनेटो। ये हैं जब भी हमारे पास कोई नेगेटिव लिगेंड आते हैं उनके नामकरण के दौरान उनमें ओ सफिक्स या अनुलग्न लगाया जाता है। आज की क्लास में इतना ही पढ़ेंगे, आगे का नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। धन्यवाद।